अलावकिक आकर्शन जम्बू सर गुज्रात तीन फर्वरी सन दो हजार ये छवी है वॉकिंग की वॉकिंग है एक दिव्य व्यक्तित्व का ये ब्रह्म स्वरूप प्रमुक स्वामी महराज का नित्यक्रम था वे जहां भी ब्रह्मन करते वहां बिना किसी प्रचार ऐसी ही भीड उमणाती थी चाहे बालक हो या वृद्ध पुरुश हो या महिला नगरवासी हो या ग्रामिण स्वामिश्री की उपस्थिती में हर किसी की नजर स्वामिश्री पर ही केंद्रित रहती थी एक और तो उनका आकरशक व्यक्तित्व सारी ग्ण्याती या धर्म की सीमाओं को पार कर चुका था तो दूसरी और वातावरण के विशमता से भी परे होकर लोग दर्शन के लिए पहुँच जाते थे चाहे बैठनी की जगह मिले या ना मिले वे खड़े खड़े दर्शन का आनंद उठाते थे ब्रह्मन के दौरान स्वामिश्री के साथ बातचीत चरण स्पर्ष आधी के लिए डॉक्टरस ने मना कर रखा था फिर भी केवल दर्शन से परित्रुप्त होने के लिए मीलों की दूरी तै करके भी लोग आपहुचते थे आठो प्रहर भगवान में निमग्न स्वामिश्री के दर्शन मात्र से लोगों को शांती की दिव्यानों भूती होती थी श्रद्धालु मुमुक्षुओं को उनके दर्शन करते ही मानु भगवान की प्रतिमा के दर्शन की पवित्रता का अनुभव होता था जहां सच्चाई है वहां पवित्रता है जहां पवित्रता है वहां प्रभूता है और जहां प्रभुता है, वहां अलोग एक आकरशन क्यों नहीं होगा, ऐसे अलोग एक संत को गोटी-गोटी वन्तुर। कर kitten है, भी वन्तुर।